भारत की आनबानशान 87.03 मीटर्स का थ्रो किया जावलिन का नीरच चोपड़ा ने और हम सब को गौरवानविद किया मगर एक इंटर्व्यू में उन्होंने बताया कि पहला वाला थ्रो उन्होंने जलबाजी में किया क्योंकि वे अपना जावलिन नहीं धून पा रहे थे जो उन्होंने पाकिस्तान के प्लेयर अर्शद नदीम के हाथ में देखा उसके बाद बहुत सारे लोगोंने अनाप्शन आपकी बाते बोली तब उन्होंने कहा कि वो बहुत डिसपोइंटेड है लोगों के इस प्रकार की प्रतिक्रिया पर 1936 के ओलंपिक गेम्स में चलते जो हिटलर की जर्मिनी में हुआ और हिटलर वां था वो अपनी रेस को सबसे सुपीरियर समझता था दूसरों को नीची नजर से देखता था अमेरिका ने एक ब्लाक व्यक्ति उसको भीजा उसका नाम था जैसी ओवन्स और जैसी ओवन्स को बहुत ही बुरा महसूस करवाया हिटलर ने और इसी कारण से जब उसकी बारी आई लॉंग जम की तो उसने पहले दो फाउल कर दिये उस समय लाज लॉंग उसके पास गया उसके आत्मविश्वास को बढ़ाया और उसे कहा कि वो पीछे जाकर फिर चलांग लगाए उसने मदद करी उनका रेकॉर्ड 8.06 मीटर्स का था जैसी ओवन्स का और लाज लॉंग के सबसे वेतरीन रेकॉर्ड 7.87 मीटर्स को पचार दिया उनोंने लाज लॉंग को सिलवर मेडल मिला और जैसी ओवन्स को गोल्ड मेडल मिला 1936 के ओलम्पिक्स में ये क्या बताता है आपको कि जब हम कोई खेल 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 रहे होते हैं तो उसमें हमारे दुश्मन नहीं होते हैं हम स्पोर्ट्समन स्पिरिट के साथ खेलते हैं खेलाडियों को अपनी राजनीते का हिस्सा मत बनाई है अपने वेस्टिड इंट्रेस्ट और प्रोपोगांडा में मत लाई हैं जो वो खेल कर रहे हैं उनके प्रतिद्वन्दियों के साथ वो कैसा व्यवार कर रहे हैं वो बताता है कि वे कितने अच्छे खेलाडी हैं आप लोगों ने तो देश में ही अपने साथियों को देश द्रोही कहना शुरू कर दिया है खेलाडियों को छोड़ दीजे खेलाडी खेलाडी होता है और खेल के मैदान में केवल प्रतिद्वन्दी होते हैं दुश्मन नहीं